अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel Zia Medicose. और आज हम जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है एल्प। एल्प 0.25 मिलीग्राम, 0.5 मिलीग्राम और 1 मिलीग्राम की पोटेंसी में अवेलेबल है। ये हिल्टन फार्मा की एक प्रोडक्ट है। अगर इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात की जाए तो वो है ALPRAZOLAM. ALPRAZOLAM एक psychoactive drug class of family जो कि बेंजोडाइजेपिन्स कहलाती हैं उससे बिलोंग करती है, जो कि आपके साइकोटिक, न्यूरोलॉजिकल और एंटी डिप्रेसेंट एक्शंस को परफॉर्म करती है। अब इसके केमिकल स्ट्रक्चर को डिस्कस करते हैं तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह है, जिसमें एक ट्रायाजोल रिंग है और फ्यूज बेंजोडाइजेपिन स्ट्रक्चर है, जिसके कार्बन वन पे मिथाइल ग्रुप, कार्बन सिक्स पे फिनाइल ग्रुप, कार्बन एट पे एक क्लोराइड ग्रुप अटैच है। और अगर इसे ओवरऑल रीड किया जाए तो ये है eight chloro one methyl six phenyl four H one two four triazole four three A one four benzodiazepine है। अब इसके anti depression mode of action को डिस्कस करते हैं कि ये किस तरह अपने एंटी डिप्रेसेंट एक्शन को परफॉर्म करती है। तो ALPRAZOLAM इंक्रीज करती है एक्टिविटी ऑफ गैबा को। गैबा जो कि गैमा अमाइनो ब्यूटेरिक एसिड एक इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर है और न्यूरॉन के एक्शन पोटेंशियल को और ब्रेन सेल्स की एक्टिविटी को इनहिबिट करता है और प्रोड्यूस करता है डोपामीन को, जिससे आपको हैप्पीनेस, जॉयनेस, कामनेस और आपके मूड डिसऑर्डर्स ठीक होते हैं। अगर गैबा के स्ट्रक्चर को डिस्कस करें, गैबा रिसेप्टर के पांच सब यूनिट हैं। अल्फ़ा वन जो कि सीडेटिव, हिप्नोटिक और एंटी कन्वल्सेंट्स एक्शन को परफॉर्म करता है। अल्फ़ा टू जो कि एंजाइटिक और मसल रिलैक्सेंट के एक्शंस को परफॉर्म करता है। अल्फ़ा थ्री जो कि एमनीशिया यानी मेमोरी लॉस को रेगुलेट करता है। अल्फ़ा फोर जो कि आपके मूड डिसऑर्डर्स को स्टेबलाइज करता है और अल्फ़ा फाइव जो कि मसल रिलैक्सेंट को रेगुलेट करता है। तो ALPRAZOLAM बाइंड होती है इन सब सब यूनिट से और इन सब एक्शंस को रेगुलेट करती है। अब इसके यूजेज और क्लिनिकल एप्लीकेशन को डिस्कस करते हैं तो ये ड्रग ट्रीट करती है एंजाइटिक डिसऑर्डर को। अगर आपको किसी भी किस्म की एंजाइटी हो, टेंशन हो, डिप्रेशन हो, कोई सोशल एंजाइटी हो, स्ट्रेस हो, किसी भी किस्म का फोबिया हो, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही पैनिक एंजाइटी डिसऑर्डर जैसे ट्रिमर का होना यानी इनवॉलेंट्री मसल कंट्रैक्शन होना, इसके साथ पैल्पिटेशन होना, टेकिकार्डिया होना और स्वेटिंग होना, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी इसे यूज़ किया जाता है। इसके साथ ही अगर आपको कोई मूड डिसऑर्डर हो, आपका चीज़ों में लैक ऑफ इंटरेस्ट हो, या अगर आपको चिड़चिड़ापन हो, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी इसे यूज़ किया जाता है। इसके साथ ही स्लीपिंग डिसऑर्डर्स, अगर आपको इंसोम्निया यानी नींद की भी कोई बीमारी हो और नींद ना आती हो, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी इसे यूज़ किया जाता है।
अब इसके डोजेज और एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो आप इसकी स्टार्टिंग डोज लो डोज यानी 0.25 मिलीग्राम से स्टार्ट करें और रात को सोने से एक घंटा पहले यूज़ करें और दिन में एक यूज़ करें। मगर इसके ओवर यूज़ से आपकी बॉडी फिज़िकली और आपका माइंड साइकोलॉजिकली इसका एडिक्ट हो जाता है और आपको इसके बगैर गुजारा नहीं होता। मगर आपने इसका विड्रॉल यानी एकदम से इसको लेना नहीं छोड़ना, बल्कि अगर आपने इसको 10 दिन से ज़्यादा यूज़ किया है तो आप इसके एडिक्ट हैं और आपने अगर विड्रॉ करना है तो आप इसको एब्रप्टली विड्रॉ नहीं कर सकते, क्योंकि इससे serious life threatening symptoms appear हो सकते हैं। अब इसके side effects की बात करते हैं तो इसके कॉमन side effects में ब्लर विजन्स होना, वीकनेस होना, मेमोरी लॉस होना और चेंज इन लिबिडो यानी सेक्सुअल थॉट्स का या तो बहुत ज़्यादा हो जाना और या बहुत कम हो जाना कॉमन है। अब इसके contra indications की बात करते हैं तो प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग वुमेन इसे विदाउट फिजिशियन प्रिस्क्रिप्शन यूज़ ना करें। इसके साथ ही हिपैटिक और रीनल फेलियर के पेशेंट भी इसे विदाउट फिजिशियन प्रिस्क्रिप्शन यूज़ ना करें और इस टैबलेट को सिक्स मंथ से ज़्यादा प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता। लास्ट में आई पर्सनली सजेस्ट कि आप इसको मिस यूज़ या ओवर यूज़ ना करें और इसका एडिक्ट ना बने। अगर आपको एंजाइटी या स्ट्रेस की सिचुएशन है तो आप इसके लिए रेगुलर फिजिकल एक्सरसाइजेज और फिजिकल वर्कआउट करें, अपनी डाइट हाइजीनिक और अच्छी रखें, इसके साथ अपने आप को मोटिवेट रखें और आउटिंग वगैरह करें। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी इस एफर्ट का अप्रिशिएट कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अपना और मेरे यूट्यूब चैनल का ख्याल रखिएगा।